तो फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ poco x3 pro mobile में आप यहाँ पे fingerprint lock की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो fingerprint lock सेट करने से पहले आपको मैं बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे पैटर्न लॉक ऑलरेडी सेट कर रखा है। पैटर्न लॉक सेट नहीं कर रखा है तो अगर फर्स्ट टाइम अगर आप fingerprint ऐड कर रहे हैं तो fingerprint सेट करने से पहले आप पैटर्न लॉक की वीडियो देख लेंगे। पहले पैटर्न लॉक सेट करना होता है, उसके बाद कोई लॉक दूसरा सेट होता है। इसके बाद सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे fingerprint lock का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे और जो भी आपका पैटर्न है या फिर पासवर्ड है वो आप यहाँ पे लगा देंगे। और आपको यहाँ पे साइड में fingerprint का ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पे आप अपनी कोई भी फिंगर ऐसे टच कर लेंगे। तो जो भी फिंगर आपको ईजी लगता है, चाहिए ये वाला अंगूठा या फिर ये वाली फिंगर, तो इसे आप यहाँ पे टच कर लेंगे। तो वाइब्रेशन होगी यहाँ पे जैसे जैसे टच करेंगे। तो आपको यहाँ पे ऐसे राउंड राउंड अपनी उंगलियों को घुमाना है ताकि अच्छे से स्कैन कर ले और किसी भी पोजीशन पे आप ऐसे टच करें तो ये फटाफट से वो हो जाए। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक बार और ऐसे ऐसे हल्का हल्का टच करना है, हल्का हल्का टच करना है, दबाना नहीं है इसको, ठीक है। हो चुका है। इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। इतना होने के बाद यहाँ पे आपको एक और fingerprint ऐड करना है तो ऐड fingerprint कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका fingerprint रिकॉग्नाइजेशन मेथड पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रेस करके खुलनी चाहिए fingerprint या फिर टच करके। तो मैं टच पे क्लिक कर दूंगी, तो हल्का सा टच करूंगी तो ये खुल जाएगा। और अगर आपको यहाँ पे फ़ोटो वगैरह हाइड करने के लिए इसको सेट करना है fingerprint को, तो यहाँ पे आप प्राइवेसी पासवर्ड के लिए क्लिक कर सकते हैं। ऐप लॉक के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो ऐप लॉक के लिए इनेबल कर सकते हैं, तो ये ब्लू कलर का हो जाएगा और ये भी ब्लू कलर का हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे पेमेंट वगैरह के लिए ऐड करना चाहते हैं तो fingerprint पेमेंट पे क्लिक करके आप यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऐप लॉक के लिए भी सेट कर दिया और प्राइवेसी पासवर्ड के लिए भी सेट कर दिया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे fingerprint की सेटिंग कर सकते हैं। अब देख लीजिए कि स्क्रीन लॉक है और मैं यहाँ पे हल्का सा टच करूँगी तो ये अनलॉक हो गया है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस टाइप से और भी इंटरेस्ट इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।